नमस्कार दोस्तों, महाशिवरात्रि के इस पर्व में आप लोगों का सभी का स्वागत है और मैं ये प्रार्थना करता हूँ भोलेनाथ से कि आपके घर में सुख समृद्धि और आप परेशानियों से निकलो और आपके घर में सुख समृद्धि धन वैभव की वर्षा हो। तो दोस्तों, आज महाशिवरात्रि का पर्व है और इसे महाशिवरात्रि के दिन हमें बहुत ही ज़बरदस्त उपाय करने का मौका मिल जाता है और यही मौके की तलाश में हम बैठे रहते हैं कि कब वो समय आए जिस समय में हम अपने प्रभावी उपाय कर सकें। तो जैसा कि हम जानते हैं, हर एक काम को करने का एक मुहूर्त माना जाता है और समय, एक समय की ही जिसे हम कहते हैं प्रतिबद्धता के कारण हम बंधे रहते हैं और ये समय अगर जब सही आता है तभी हमारे कोई काम करते हैं। समय से ही फल पकता है, समय से ही हमें किस्मत का मिलता है और समय ही ऐसा आता है कि जिस समय में किए गए उपाय हमारे लाख या करोड़ गुना फल देते हैं। तो आज महाशिवरात्रि का ये दिन और रात आपके लिए काफ़ी ज़्यादा चमत्कारी होने वाली है। आप अगर परेशानियों में हैं, चाहे वो मैरिड लाइफ की परेशानी है, चाहे आपके सेहत की परेशानियां हैं, देह कष्ट के कहीं पर योग बने हुए हैं, देह कष्ट से आप परेशान हैं, कहीं कर्ज की समस्या है या फिर आपको सुख समृद्धि वैभव की कमी हो रही है, मैरिड लाइफ की प्रॉब्लम हो रही है, शादी नहीं हो रही है, इन सब के उपाय करने के लिए आपकी सिर्फ श्रद्धा भाव से आपके किए गए कुछ छोटे छोटे उपाय आपको फ़ायदा देंगे। तो आज मैं आपको कुछ गिने चुने ऐसे चमत्कारी उपाय बताने वाला हूं जिनके कारण आप अपने परेशानियों से निकल सकते हैं। तो सबसे पहला उपाय आज हम बात करते हैं उनके लिए जो कि काल सर्प दोष या फिर सर्प दोष या फिर किसी तरीके से राहु पीड़ा से परेशान है। राहु पीड़ा चाहे वो संतान को लेकर हो रही हो, चाहे आपको किसी भी तरह से आपके सभी ग्रहों को अपने अंदर समाये हुए हैं, यानी कि जिसे हम कहते हैं काल सर्प दोष, तो वो काल सर्प दोष की शांति के लिए आपको कुछ एक इंपॉर्टेंट उपाय करना है। आपको क्या करना है, आपको तांबे के या फिर चांदी के नाग नागिन लेने हैं। छोटे से आप ले लीजिए, सामर्थ्य जितना है उस हिसाब से ले लीजिए, कोई बड़े लेने की ज़रूरत नहीं है, आप छोटे से ले लीजिए। और जाकर दूध के साथ, दूध के अंदर आपको दूध लेना है गाय का। गाय का दूध नहीं मिलता है तो नॉर्मल जो मार्केट में आपको मिलता है बिना उबला हुआ दूध वो लीजिए है और उसके अंदर आपको काले और सफ़ेद तिल चुटकी चुटकी बराबर मिला के डाल देने हैं और ले जाके आपको भोलेनाथ पर ये अर्पित करना है। नाग नागिन का जोड़ा पहले चढ़ा के उसके बाद आप अभिषेक कर सकते हैं। ओम नमः शिवाय का मंत्र मन ही मन जपते हुए या फिर जोर जोर से अपने मंत्र जपते हुए आपको ये अभिषेक कर देना है। ये उपाय करने से सबसे पहले आपको राहु पीड़ा से शांति मिलेगी। आपके ऊपर राहु की दशा है, शनि के प्रभाव उल्टे आ रहे हैं, शनि की साढ़े सती है, कुछ भी है उससे आपको रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। और जिन लोगों की शादी नहीं हो रही है, जो लोग शादीशुदा ज़िंदगी से परेशान हैं या शादी को लेके रिश्ते आ रहे हैं जा रहे हैं, बात नहीं बन रही है, उनके लिए तो सबसे बेस्ट उपाय है कि वो इसी तरीके से चांदी के नाग नागिन के जोड़े लेके या फिर तांबे से बने हुए नाग नागिन के जोड़े लेके, अगर आपको ये नहीं मिलते हैं इस समय में तो आप सिंपल एक काम करिए, आटे से बनाइए और ये आपको घर से बना के ले जाने हैं। सारी सामग्री आपको घर से ही तैयार करके जानी है और जाके भोलेनाथ पे चढ़ा के आपको ये अभिषेक कर देना है, जो कि सामग्री दूध और काले तिल वगैरह सब मिलाकर आपको बताई गई है।
अब जो सबसे इम्पोर्टेंट उपाय है जिसके लिए सारी दुनिया परेशान रहती है, कर्ज या फिर पैसे के लेन देन को लेके। जो लोग भी पैसे को लेन देन को लेके परेशान हैं उन लोगों के लिए एक ज़बरदस्त उपाय है, वो समझिए। आपको दूध ले लेना है, कच्चा दूध लेना है, उसके अंदर आपको शहद डालना है। शहद डाल के आपको ये दूध ले जाके भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर आपको ये चढ़ाना है। चढ़ाने के बाद आपको साथ ही साथ चढ़ाते हुए आपको ओम नमः शिवाय का जप करना है। और अब आपको अगर मौका मिल जाता है कि थोड़ी देर आप वहाँ पर बैठ सके शिवालय में कहीं पर भी, तो चौकड़ी मार के ओम नमः शिवाय का कम से कम पाँच या दस मिनट तक आप ये जप करते रहें, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। अगर ये आप करेंगे और अपनी प्रार्थना और अपनी मनोकामना अपने अंदर रखकर ये आप उपाय करेंगे तो आपको ज़रूर ही ज़रूर आपको कर्ज से मुक्ति मिलना शुरू हो जाएगी। पर इतना ज़रूर ध्यान रखिए, कर्ज की मुक्ति के लिए आपको इतना ज़रूर ध्यान रखना है कि आपको किसी से भी मंगलवार के दिन पैसे नहीं लेने हैं, आपको पैसे चुकाने हैं। अगर किसी को तो मंगलवार को चुकाना शुरू करिए, मंगलवार के दिन से आपको उसको थोड़ा-थोड़ा पैसा भी देना शुरू करेंगे तो आपका कर्ज उतरता जाएगा। और अगर किसी से पैसा लेना भी पड़ता है तो लेने के लिए सबसे सही दिन होता है बुधवार, क्योंकि वित्तीय लेन देन, किसी भी तरह का पैसे का लेन देन अगर आप बुधवार के दिन करते हैं तो आपके लिए सबसे ज़बरदस्त रहेगा। आप कभी भी मुसीबतों में नहीं फंसोगे। आपके लिए जो आपने पैसा लिया है किसी काम के लिए वो आप चुकाने में सामर्थ्यवान रहोगे, आप आसानी से चुका सकोगे। क्योंकि मंगल जो खराब कंडीशन लेकर आता है वो कर्ज में डालने की कोशिश करता है, इंसान की खुशियां छीन लेता है। तो यहाँ पर आपको शहद का उपाय करना है, दूध से चढ़ाकर आपको ये शहद अर्पित करना है। और इसके साथ साथ मान लीजिए किसी के घर में मैरिड लाइफ की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, उसके हस्बैंड वाइफ के बीच में वो प्रेम स्नेह नहीं है, ना ही वो एक आपस में इन दोनों की ट्यूनिंग बनती है, तो आपको सबसे बेस्ट उपाय बताता हूँ। चाहे ये उपाय पति करे या पत्नी करे, कोई भी कर सकता है। आपको गुलाल लेना है, लाल गुलाल जिसे अबीर भी बोलते हैं, वो गुलाल ले जाके भगवान भोले पर चढ़ाना है। पहले आपको अभिषेक करना है, दूध वगैरह से अभिषेक करिए, दूध, भांग, धतूरा, पत्ती, ये सब कुछ ले जाके आप अभिषेक करिए। उसके साथ साथ आपको लाल गुलाल चढ़ा देना और उसमें से कुछ गुलाल थोड़ा सा, थोड़ी मात्रा में आप लेकर घर पे आओगे और उस गुलाल को चांदी की डिबिया में भगवान भोलेनाथ गौरा पार्वती का ध्यान करते हुए आपको वो रखना है और उसका तिलक लगाना है। अगर हो सके तो हस्बैंड वाइफ दोनों ये तिलक लगाएं। आपको बिल्कुल छोटा सा उपाय बता रहा हूँ पर बहुत कारगर उपाय है। जिन लोगों ने भी किया उनके बीच में प्रेम स्नेह बनना शुरू हो गया। मैरिड लाइफ की जो बेमतलब में खिचखिच हुआ करती थी उससे रिलीफ मिलना शुरू हो गया। अब जिन लोगों को भी बुध ग्रह संबंधित परेशानी है, घर में कभी खुशियां नहीं आ पाती हैं, बुध कुंडली में कहीं पर भी मंगल के साथ युति बनाकर बैठा है, बुध के साथ मंगल मिल जाने पर बुध भी खराब और मंगल भी खराब, मंगल बद, यानी कि हर खुशी के बाद गम, आपसी लोगों में कहीं ना कहीं ग्रह कलेश बना रहता है, आपसी लोग एक दूसरे के दुश्मन रहते हैं, रिश्तेदार एक दूसरे को नहीं कुछ समझते हैं। तो उसके लिए सिंपल तरीका और सिंपल उपाय समझिए। आपको क्या करना है, आपको लेना है डमरू। डमरू मार्केट से आप खरीदिए, कहीं से भी आप खरीदिए, फटाफट से ये उपाय आपको करने हैं। आज का दिन पूरा आपके पास है उपाय करने के लिए, आपके पास पूरा दिन है।
पूरी रात है, यानी कि अगली सुबह के चार बजे तक आप ये उपाय कर सकते हैं आज का दिन मिला के। तो आपको ये उपाय करना है। अब आपको क्या करना है, मार्केट से डमरू लेना है। डमरू लीजिए और डमरू ले जाके बजाते हुए आपको ओम नमः शिवाय भगवान भोलेनाथ के जयकारे करते हुए ये डमरू बजाते हुए आपको लेकर जाना है। साथ में आप अभिषेक के लिए दूध और भांग धतूरा पत्ती ये सब कुछ लेकर जाइए, साथ में अभिषेक करिए डमरू बजाते हुए आप साथ ही साथ वहाँ पर ओम नमः शिवाय का जप करिए और ये डमरू अपनी प्रार्थना बोलकर भगवान भोलेनाथ को अर्पित कर दीजिए। आपने ये उपाय किया तो समझ लीजिए आपके दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की होनी शुरू हो जाएगी और साथ में आप परेशानियों से निकलना शुरू हो जाओगे। है तो बहुत छोटा सा उपाय, पर आपके मंगल बुध साथ ही साथ बुध के दोष और भी जो दोष हैं जो कि मंगल बुध और के कारण मिलने से बन रहे हैं, उन दोषों से आपको मुक्ति मिलना शुरू हो जाएगी। कोई शारीरिक कष्ट है, बहुत लंबी बीमारियों से गुजर रहे हो, घर का कोई ऐसा रोगी है जो रोग से नहीं निकल पा रहा है, तो उसके लिए उपाय सुनिए, जबरदस्त उपाय है। आपको सिंपल तरीके से क्या करना है, आपको गन्ने का रस लेना है। गन्ने का रस लीजिए, उस रोगी का हाथ लगवा के या माथे से छुआ के आपको प्रार्थना करवा के ये घर का कोई भी मेंबर ले जाके ये भगवान भोलेनाथ पे अर्पित करिए। और इसके साथ साथ आपको गाय के दूध से जरूर वहाँ पर अभिषेक करना है। गाय के दूध से अभिषेक करेंगे तो इससे शीतलता प्राप्त होगी, जो अंदर एक, एक तरीके से वात पित्त ये सब दोष पैदा हो गए हैं, यहाँ पर गाय के दूध से शीतलता प्राप्त होती है। रोगों से इंसान को मुक्ति मिलती है, खुशी धन वैभव सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। बहुत छोटे छोटे उपाय हैं, बस इन सभी उपायों को करने के लिए आपके अंदर कोई लालच भावना या फिर किसी चीज़ की इच्छा नहीं होनी चाहिए। होनी चाहिए तो आपके अंदर एक श्रद्धा भाव होनी चाहिए, क्योंकि आपका छोटा सा क्षण भर का एक उपाय आपको बड़ी से बड़ी परेशानियों से निकाल सकता है, आपके जीवन में खुशियां ला सकता है, अगर आप श्रद्धा भाव से कोई भी काम करते हैं तो। तो दोस्तों फटाफट से आपको बताई गई ये चीज़ें आप अरेंज कर लीजिए। और जिसके घर में सुख शांति नहीं रहती, जिसे कहते हैं गृह क्लेश, आपस के लोग आपस में ही लड़ते रहते हैं, तो आपको क्या करना है, आपको लेना है मजीरा। मजीरा लीजिए और भगवान भोलेनाथ यानी कि शिवालय आपको जाकर वो मजीरा बजाना है, ओम नमः शिवाय का जप करते हुए। बजाने के बाद अपनी प्रार्थना बोल के कि घर में सुख शांति सुख वैभव सुख समृद्धि की प्राप्ति हो, इस मजीरे को आप वहीं पर ही मंदिर में चढ़ाकर आ जाइए। ये उपाय करिए। और मान लीजिए किसी की सबसे, जैसे कई बार होता है कि किसी की शादी हो जाए, किसी की जॉब लग जाए, किसी का कोई बड़ा काम अटका हुआ है, किसी की ज़मीन नहीं बिक रही है, कोई ऐसा काम जो कि किसी न किसी एक छोटे से कारण से अटका हुआ है, अगर वो उपाय आप चाहते हो तो चुपचाप से एक बड़े से नाग नागिन खरीदिए या फिर एक बड़े से नाग देवता खरीदिए, पीतल के या तांबे के बने हुए, और जाके अगर आप कर सकते हैं तो भगवान भोलेनाथ यानी कि आपको शिवलिंग पे वो अर्पित करने हैं। आपके नाग नागिन वहाँ पर जब तक रहेंगे, आप समझिए उन पर जैसे ही जल चढ़ता रहेगा, दूध चढ़ता रहेगा, पूजा होती रहेगी, आपके घर में वैसे ही सुख समृद्धि आती रहेगी और आप वैसे ही वैसे तरक्कियाँ करते जाओगे।
अगर आप ये उपाय कर सकते हैं तो कर लीजिए, बहुत ही ज़बरदस्त उपाय है। अगर आप ये उपाय नहीं कर पाते हैं तब उस केस में क्या करना है, तो आपको बड़ी सी एक पीतल की दो किलो के लगभग की घंटी घंटी लेकर आपको मंदिर में कहीं पर चढ़ानी है, यानी कि लटकानी है वहाँ पर। ये नहीं कि आप दान करके चलते बने, आपने लटकानी है। अगर लटकाने की व्यवस्था है तभी आप खरीदिए, अन्यथा मत खरीदिए। खरीद कर आपको वहाँ पर घंटी लगा दीजिए। आप समझ लीजिए जैसे जैसे घंटी बजेगी, घंटी की झनकार होगी, वैसे वैसे आपकी गाड़ी चलती रहेगी ध्वनि की स्पीड से। तो दोस्तों ये बहुत छोटे छोटे उपाय हैं, आप करिए और ज़रूर फीडबैक और कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपको कितना लाभ हुआ, क्योंकि जिन जिन लोगों ने ये उपाय किए हैं उन लोगों को फ़ायदे हुए हैं और आप भी उस कैटेगरी में आ सकते हैं कि आपको भी फ़ायदा हो। बस श्रद्धा विश्वास के साथ उपाय करिए। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।